उत्तर भारत के नवे शदाबदी के साशक समराट महीर भोज पर राज्य में गुजर और राजपूत दोनों समुदायों की आपस में ठनी हैं। विवात का निप्टारा जो तक नहीं होता अब तक हाई कोट ने मूर्ती की नाम प्लेट पर गुजर चौक को ढखने का आदेश दिया था। आज पूरे दर्बल के साथ प्रसाशन मूर्ती की नेम प्लेट को ढखने के लिए पहुँचे थे। जब मौके पर गुजर समाज के लोग भी पहुँच गए और उन्होंने गुजर चौक के तीन साइट पर बने अक्षरों में लिखे गुजर चौक को कवर करने से रोक दिया। गुजर समाज के प्रतिनिधियों का कहना है कि हाई कोट के जो आदेश आए हैं उनमें ये बात क्लियर नहीं की गई है। ये गुजर शब्द को टेप की मदद से ढख दिया गया है। हाला कि उन्होंने गुजर समाज के विरोध करने पर उनका कहना है कि किसी तरह के विवात का सामना नहीं हुआ। लेकिन उन्होंने चौक पर तीन तरफा लिखे हुए गुजर चौक को नहीं ढखा बलके एक तरफ ह अधिकारियों से बात करने के बाद ही आगी के कारवाई की जाएगी। कि वो अमल मेलाई गाएगी। कोई विरोध नहीं है कुजर समाज का गुजर समाज मेरे साथ ही क्या है। आप देख सकते हमने टेप लगा के वो प्रतिहार सम्राट से पहले जो गुजर शप्था उसको उमने कवर करते हैं। क्या कुछ अपील करना चाहेंगे दोनों समुधाय से मेरा इतनी अपील है कि दोनों समुधाय जो है आपस में भाईचारा और शांती बनाए रखें। और यह चोटी-चोटी सी जो बाते हैं इतना विवाद नहीं होना चाहिए इनके हमारे गुजर भाईयों के और हमारे राजपूत भाईयों के आदे से ज्यादा गौत्र मिलते हैं। इनके सांजे गाउं हो रहे हैं, सांजी संस्कृत ही है। हाला के प्रसाशन द्वारा चौक के एक तरफ से बड़े अक्षरों में लिखे गुजर चौक शब्द को ढग दिया गया था। परन्तू गुजर समाज के प्रतनिधी द्वारा विरोध करने पर प्रसाशन के अधिकारी दूसरी तरफ बड़े अक्षरों में लिखे गुजर चौको को बिना कवर किये ही चले गए। अपना पक्ष रखने के लिए गुजर समाज कैथर डीसी में भी मिलने पहुचे जहां पर उन्होंने डीसी के समक्ष अपनी मांग रखी। अब देखने वाली बात ये होगी कि 20 नॉमबर को हाई कोट में समराट मिहिर भोज प्रतिमा को लेकर चल रही लड़ाई का क्या निश्कष निकलता है।